ओके दोस्तों, welcome my YouTube channel again. मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कई बार छोटी छोटी वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है हम सबके लिए, ठीक है, क्योंकि हम सोलर एनर्जी सिस्टम यूज़ कर रहे हैं और आपके कमेंट्स भी बार बार आते हैं कि battery कितने एम्पियर से चार्ज हो रही है, ये हम इस multimeter की हेल्प से कैसे पता करें, ठीक है। ये आप देख सकते हैं नॉर्मल सा multimeter है, ये देखिए, ठीक है। और ये multimeter आप सभी के पास है, तो इससे कैसे हम एम्पियर चेक कर लें हमारी battery कितने एम्पियर चार्ज हो रही है। अब अगर हमारे पास ऐसा कोई सिस्टम नहीं है, देखिए, ठीक है, हमारे पास ये, मेरे पास इस समय सप्लाई है तो मैं चेक कर लेता हूँ। आप लोग को कैसे बताएँ, वीडियो में पूरा देखेंगे, वीडियो से बने रहिए, ठीक है दोस्तों। तो देखिए, सबसे पहले आप लोग को अपना मीटर को ऑन करना है, लेकिन वोल्टेज की जगह आपको लाना है इस टेन पर, ठीक है। ये टेन है यानी डीसी एम्पियर के बताएगा हमें, ठीक है। टेन एम्पियर तक की रेंज है, टेन पे सेट कर दिया, देख सकते हैं आप। उसके बाद आपको जो नोब दिख रही है, ब्लैक वाली यहीं लगी रहेगी, रेड वाली को आप निकालेंगे और ये होल नंबर टू में, यानी ये एम्पियर वाले में लगा देंगे इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से करना है। यहाँ तक स्टेप पूरा हो गया। उसके बाद अब हमें क्या करना होगा, देखिए अब हमें क्या करना है, battery में नेगेटिव वायर लगा रहने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो दूसरा पॉजिटिव वायर है उसको आप निकाल लेंगे इस तरीके से, ठीक है। और मैं आपको हैंड टू हैंड सिखा रहा हूँ जिससे कोई प्रॉब्लम ना हो। अब नेगेटिव वायर हमने लगा रखा है, पॉजिटिव वायर अलग कर रखा है, battery में कनेक्ट नहीं है, और ये दोनों वायर यहाँ से आ रहे हैं बीच से, ठीक है। अब देखिए, अब हमें क्या करना है, जो पॉजिटिव वायर solarchargecontroller से आ रहा है battery तक, उसको लगा देना है multimeter की पॉजिटिव वाली वायर पे, जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक है। और जो multimeter का नेगेटिव बचेगा अब, उसे हमें लगा देना है battery के इस वाले, मतलब कि पॉजिटिव टर्मिनल पे, ये देखिए, ठीक है। कनेक्शन हमारे पूरे हो गए। एक बार समझा देता हूँ, जो solarchargecontroller के यहाँ बीच में से battery के लिए जो लाइन आती है, उसमें नेगेटिव वाला डायरेक्ट कनेक्ट कर देना है, ये हमने डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया battery में। जो पॉजिटिव आ रहा है, ठीक है, ये पॉजिटिव, इसको यहाँ तक लाए हैं हम और ये multimeter की प्लस वाली प्रॉप में लगा दिया है इस तरीके से, और माइनस वाली जो इसके वायर आ रहा है multimeter का, वो प्लस लाइन पे चले जाएगा battery की, तो यानी multimeter सीरीज़ में आ गया है। अब मैं जब यहाँ सप्लाई कनेक्ट करूँगा तो मुझे battery कितने एम्पियर से चार्ज हो रही है यह दिखाई देगा। तो अब मैं यहाँ पर सप्लाई ऑन करने वाला हूँ, क्योंकि नाइट में शूट कर रहा हूँ मैं, तो मुझे यहाँ पर सप्लाई, पावर सप्लाई का यूज़ करना पड़ रहा है। यहाँ पर मैं अब यहाँ सप्लाई कनेक्ट करता हूँ, ये देखिए सप्लाई कनेक्ट कर दी, battery फुल दिखा रहा है क्योंकि लगभग फुल ही है, थर्टीन वोल्ट, थर्टीन। ये देखिए थ्री एम्पियर जा रहा है, ये देखिए फुल दिखा रहा है, एम्पियर कम होते जा रहे हैं धीरे धीरे क्योंकि एस एम पी एस है। अब देखिए तो हमें नज़र आ रहा है कि 2.8 एम्पियर battery में जा रहे हैं battery को चार्ज करने के लिए, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। तो इस तरीके से देख सकते हैं आप सीरीज़ में है multimeter, तो हमने यह जाना, ठीक है। ये एक तरीका हो गया कि multimeter की हेल्प से हमने सीरीज़ में आने वाले एम्पियर को मेज़र कर लिया। लेकिन दोस्तों इस, इस ट्रिक का इस्तेमाल इस तरीके का तब करना है जब आप battery से लोड नहीं ले रहे हो, केवल battery को चार्ज कर रहे हो solarchargecontroller से। वीडियो शॉर्ट रखते हैं, वीडियो आपको अच्छी लगी हो ऐसी उम्मीद करता हूँ। चैनल से बने रहिए, चैनल को लाइक से सब्सक्राइब कीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद है।